स्टार्ट। जान सबको प्यारी है विराम। हर कोई अपनी जान बचाने की हर संभव कोशिश करता है विराम। इस आम फितरत के बावजूद कुछ लोग आत्महत्या जैसा कठोर कदम उठा लेते हैं विराम। उनकी मनःस्थिति को समझने का प्रयास किया जाए तो अधिकतर मामलों में जिंदगी जीने से उकताहट सामने आती है विराम। अहमदाबाद की आयशा बानो मकरानी शादी के बाद आयशा आरिफ खान की खुदकुशी का मामला भी ऐसा ही है, जिसने गत दिनों साबरमती नदी में छलांग लगाकर अपनी जीवन लीला समाप्त कर ली विराम। पैरा। आत्महत्या से पहले वीडियो में आयशा की मुस्कुराहट के पीछे जो दर्द का समंदर छलक रहा है, वह उसके पीछे नजर आ रही साबरमती नदी की मौजों से ज़्यादा भयावह है विराम। आयशा के पिता लियाकत अली मकरानी के अनुसार ससुराल वाले उसे दहेज के लिए परेशान किया करते थे विराम। इसीलिए उसका पति आरिफ खान उसे जालोर से वापस अहमदाबाद उसके मायके में छोड़ गया विराम। इससे जाहिर है कि मुस्लिम समाज को दहेज की लानत से काफ़ी हद तक पाक करार देने के सभी दावे खोखले हैं विराम। यह कुरीति अब समाज के हर वर्ग और तबके में अपनी जड़ें मजबूत कर चुकी है विराम। हालांकि इस्लाम में निकाह और शादी ब्याह को काफ़ी सरल बनाया गया है विराम। इसमें पैसों की नुमाइश पर पूरी तरह प्रतिबंध है विराम। शरीयत में शौहर को अपनी होने वाली बीवी को मेहर की रकम देने के लिए कहा गया है विराम। इसके अलावा घर बसाने की जिम्मेदारी भी इस्लाम में पतियों की ही है, जिसमें पत्नी का भरण पोषण, घर चलाना, उसमें इस्तेमाल होने वाली चीज़ों का इंतज़ाम भी उसी के सुपुर्द है विराम। इसके बावजूद भारत ही नहीं, पूरी दक्षिण एशियाई देशों के मुस्लिम समाज में भी दहेज का चलन पूरी तरह से चल पड़ा है विराम। दहेज का चलन आज हमारे समाज में जितना व्यापक हो चुका है, उसे हिंदू मुस्लिम समाज के खांचे में बांटना ही सिरे से गलत है विराम। यह दंश आज समाज में न जाने कितनी आयसाएं झेल रही हैं विराम। बस नाम उनके अलग अलग होते हैं विराम। इन लड़कियों के घर वालों से दहेज के नाम पर मोटी रकम वसूल की जाती है विराम। बहुत सी लड़कियां तो इसे जीवन भर चुपचाप सहती रहती हैं तो कुछ इससे तंग आकर आत्महत्या जैसा कदम उठाने को विवश हो जाती हैं विराम। पैरा आयशा का मामला केवल दहेज का भी नहीं है विराम। इस दिल दहला देने वाले मामले में दहेज की कुप्रथा के साथ साथ विवाहेतर संबंध जैसी बुराई भी सामने आई है विराम। अजीब बात यह है कि माँ बाप बेटों की ऐसी करतूतों को न केवल नज़रअंदाज करते हैं, बल्कि आरिफ जैसे मामलों में उसकी गलतियों का ठीकरा उल्टे लड़की पर ही फोड़ दिया जाता है विराम। ऐसे सभी मामलों के सिरे कहीं न कहीं पुरुष प्रधान सोच से जा मिलते हैं, जिसको हर हालत में बदले जाने की ज़रूरत है विराम।